हेलो फ्रेंड्स, तो आप देख रहे हैं almighty judicial academy का वीडियो लेक्चर और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है nuisance. Nuisance as in torts a civil wrong. IPC में भी सेक्शन 268 में इसको डिफाइन किया गया है। तो nuicense वर्ड फ्रेंच के वर्ड न्यूरी से मिला है, जिसका अर्थ होता है हर्ट करना या किसी को खींच पैदा करना, मतलब चिढ़ाना या चिढ़ा देना। इसमें एक केस भी है Durga Prasad versus state. Durga Prasad versus state में जो ऑर्डिनरी मीनिंग निकल के आया वो था कि किसी को भी अपने ऐसे कुछ करने से हर्ट करना या खींच पैदा कर देना, चिढ़ा देना किसी को, और कोई भी ऐसा कार्य है जो कि ऑफेंसिव श्रेणी में आता हो। तो nuicense का मेरे को लाइव एग्जांपल देता हूँ आपको। अभी क्या हुआ, कुछ दिन पहले मैं किसी पार्टी में गया और वहाँ पे थोड़ा अल्कोहल अल्कोहलिक पार्टी थी, ड्रिंक विंक चल रही थी। तो उन्होंने क्या करा, अपना दो तीन पैक पिए और उन्हें चढ़ गई। अब किसी ने कुछ ऐसी बात बोली होगी, थोड़ी छोटी मोटी कोई ऐसी हल्की फुल्की सी बात ऐसी बोली, उन्हें लग गया बुरा, नशे में थे वो, अल्कोहलिक पार्टी थी। उन्होंने इतना हंगामा कर दिया कि पूरी पार्टी स्पॉइल हो गई, हर इंसान का मूड स्पॉइल हो गया। ये भी एक nuicense की श्रेणी में ही आता है। अगर आप शराब पी के कहीं पे हंगामा कर रहे हैं, आपने देखा है गली में कभी कभी रात को गालियों की शोर आता होगा, तो शराब पी के हंगामा कर रहा है या शराब पी के ऐसी ऐसी गालियाँ दे रहा है फालतू में अपने अकेले अकेले, ये भी nuicense की श्रेणी में ही आता है। अगर आप चाहें तो उस पर सौ नंबर पर कॉल करके उसको गिरफ्तार करा सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग ऐसा करते नहीं हैं क्योंकि इंडिया के अंदर लोग सोचते हैं चलो चला जाएगा, पाँच मिनट लगेंगे, सो जाओ आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ऐसा ही हुआ हमारे साथ भी कि पार्टी में ऐसा शराब वराब पी के उन्होंने हंगामा किया, तो ये एक nuicense की श्रेणी में आता है। अब आगे चलते हैं और बताता हूँ मैं आपको काइंड्स ऑफ nuicense. पहला public nuicense, दूसरा private nuicense. तो public nuisance is a crime section 268 IPC, whereas private nuisance is a tort of civil wrong. The offence of nuisance affecting the public health, safety, convenience, decency, morals. Public nuisance is guilty of a illegal omission. Means कुछ ऐसा करना जैसे तेज़ तेज़ म्यूज़िक प्ले करना या किसी पार्टी में हंगामा दारू पे करना, जो मैंने अभी आपको बताया। अब public nuicense का मैं एक आपको एक केस बता देता हूँ। केस का नाम है डॉक्टर रामराज सिंह, अगर आप चाहें तो लिख भी सकते हैं, डॉक्टर रामराज सिंह वर्सेस बाबूलाल। इस केस में डिफेंडेंट ने एक ब्रिक ग्राइंडिंग मशीन लगाई, ईंटों को पीसने वाली मशीन लगाई, जिससे प्लेंटिफ जो कि एक डॉक्टर थे, इस मशीन लगाने के कारण उनकी क्लिनिक पे वो बहुत धूल जाने लगी, जिससे कि उनके पेशेंट भी परेशान होने लगे, कि डॉक्टर की और पेशेंट्स की जो फिजिकली कन्वीनियंस थी, इनकन्वीनियंस होने लगा उनको, है ना, वहाँ बैठने में इनकन्वीनियंट होने लगा। तो इस केस में प्लेंटिफ से विशेष क्षति प्राप्त हुई। जो nuicense किया, या तो आपको मिलेगा उसका हर्जाना या फिर छः महीने की सज़ा। तो private nuicense क्या होता है बता देता हूँ आपको। private nuicense होता है एक अनरीजनेबल इंटरफेरेंस। एक रिहायशी इलाके में आटा चक्की लगाना private nuicense माना गया। केस का नाम है वो है Radheshyam versus Guru Prasad. Private nuisance बताता है कि किसी को पर्सनल डिस्कम्फर्ट होना एक private nuicense है। अनरीजनल इंटरफेरेंस से प्लेंटिफ की प्रॉपर्टी को डैमेज हो सकता है, या अगर किसी को पर्सनल डिस्कम्फर्ट भी हो रहा है तो वो private nuicense की श्रेणी में आएगा। तो ये अभी तक मैंने आपको private nuicense और public nuicense बताया कि nuicense क्या होता है, लेकिन इस nuicense के डिफेंस क्या हो सकते हैं ये मैं आपको बताऊंगा अगली वीडियो में, जल्दी ही बना दूंगा। और आज का टॉपिक था हमारा nuicense, वो आपको कैसा लगा बताइए मुझे कमेंट के द्वारा। Thank you so much.